Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम Rakhi बनाएंगे, couple Rakhi bhaibhabhi के लिए। तो ये मेरी पहली भाई की Rakhi है। ये देखिए, यहाँ पे मैंने बीच पे भाई लिखा है और फ्लावर इससे ऐसे फ्लावर बनाया है। ये फैब्रिक से ही मैंने बनाया है पूरा, तो ये आप देख सकते हैं। और सिमिलरली मैंने भाभी की Rakhi बनाई है। यहाँ पे भी मैंने फ्लावर बनाया है जो कि लटकन में आता है और आगे पीछे दोनों साइड इस तरह से लिखा है भाभी, क्योंकि ये हम इस तरह से पहनते हैं तो दोनों साइड दिखता है। तो ये मेरी bhaibhabhi की Rakhi है। तो इसे कैसे बनाना है अब ये हम देखेंगे। इससे पहले इसके लिए कौन-कौन से मटेरियल की रिक्वायरमेंट है वो हम देखते हैं। चलिए, मटेरियल्स में सबसे पहले हमें बटन चाहिए होंगे, तीन बटन चाहिए। आप थोड़े बड़े लेना, इस इतनी साइज़ तो होनी ही चाहिए, इसे बड़ी हो तो भी अच्छा है। फैब्रिक, कोई भी एक्स्ट्रा फैब्रिक जो ड्रेस का या आपके पास जो भी हो वो, मैंने यहाँ पे ये ब्राउन और ग्रीन कलर लिए हैं, आप कोई भी ले सकते हैं। येलो कलर लिया है मैंने, फैब्रिक कलर येलो, और ब्रश ज़ीरो साइज़। ये इस तरह से मोती की लेस आती है। ये सुई धागा, ऊन चाहिए होगा दो कलर का। यहाँ पे मैंने येलो और ब्राउन लिया है। कैनवास, पॉम पॉम और ये मीडियम साइज मोती। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम चार चीज़ें लेंगे, बटन, फैब्रिक, थ्रेड और सीज़र। तो ये मैंने यहाँ पे ब्राउन कलर का फैब्रिक लिया है और ये बटन को इस तरह से यहाँ पे रख के ये फैब्रिक को टर्न करके, ये देखिए, बट फैब्रिक को बटन के ऊपर लगाना है इस तरह से। यहाँ पे ये ऐसे टर्न करना है और ये कुछ अब इस तरह से दिखेगा। ये देखिए, अब मुझे थ्रेड को लेना है और इस तरह से रोटेट करना है थ्रेड को। फिर गांठ बांध लेनी है इस तरह से। देखिए, अब थ्रेड को कट कर लिया और ये फैब्रिक को भी मैं यहाँ से कट कर लूँगी।
तो ये देखिए, ये मेरे बटन के ऊपर फैब्रिक लगा दिया है। आप यहाँ पे फैब्रिक को कट कर, अच्छे से कट कर लेना। तो ये मेरा बटन रेडी हो गया है फैब्रिक के साथ। बाकी दो बटन भी मैं ऐसे ही बना लूँगी फैब्रिक लगा के। तो अब मेरे ये तीनों बटन फैब्रिक लगा के रेडी हो गए हैं। तो अब मैं इसमें से दो में भाभी लिखूँगी और एक में भाई लिखूँगी येलो कलर के। तो यहाँ पे मैंने येलो कलर लिया और एकदम आराम से लिखना। यहाँ पे मैं गुजराती में लिख रही हूँ, आप हिंदी में भी लिख सकते हैं। और आप चाहे तो अपने भाई भाभी के फर्स्ट दो लेटर भी लिख सकते हैं। भाई, तो ये देखिए, अब ठीक इसी तरह मैं ये दोनों में भाभी लिख दूंगी। तो यहाँ पे मेरे ये तीनों बटन रेडी हो चुके हैं। तीनों में मैंने लिख दिया है, एक में भाई, दो में भाभी, आप देख सकते हैं पेंट कर दिया है। अब मैं ये मोती की तुई लूँगी, ये देखिए इस तरह की आती है, और इसे यहाँ पे इस तरह से हम साइड में लगाएंगे, ऊपर नहीं साइड में, बटन के साइड में ऐसे लगाएंगे। और इसके लिए मैं फैब्रिक ग्लू का यूज़ कर रही हूँ। तो पहले हम कट कर लेंगे कितना चाहिए हमें। तो यहाँ से मैं कट कर लूँगी। और अब मैं यहाँ पे फैब्रिक ग्लू लगा के उसे लगा दूँगी।
इस तरह से। तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही प्यारा लग रहा है। ठीक इसी तरह मैं ये दो में भी लगा दूंगी। तो ये देखिए, ये मैंने तीनों पे इस तरह से मोती लगा दिए हैं और इसको ड्राई होने के लिए रख दी, रख देना है थोड़ी देर के लिए। तब तक हम ये दूसरा फैब्रिक लेंगे। इसकी लेंथ और विथ मैंने अप्रोक्सीमेटली ली है, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने जो ली है वो मैं आपको बता देती हूँ। मैंने यहाँ पे one and half centimetre, sorry one and half inch की लेंथ ली है और विथ ली है मैंने यहाँ पे सेवन एंड हाफ। तो ये फैब्रिक को मैंने कट कर लिया है और इसको अब हम बेंड करेंगे हाफ हाफ में। तो ये देखिए, ये इसे ऐसे बेंड कर दिया। अब हमें क्या करना है, सुई धागा लेना है। धागे को मैंने डबल कर दिया है और अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करके, हाफ में फोल्ड करके हाथ सिलाई ही करनी है हमें, मशीन में नहीं करनी है। और इसको इस तरह से लेना है, आप देख सकते हैं। और इसे क्रीज बना के बनाती जानी है। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने लास्ट तक सिलाई लगा दी है। अब क्या करना है, एक साइड से हमें इसे खींचना है थ्रेड को और इसे ऐसे करते जाना है। क्रीज बनती जाएगी और सर्कल बन जाएगा, तो ये फ्लावर हो जाएगा, फ्लावर बन जाएगा इस तरह से। ये देखिए, धीरे धीरे करना है।
तो ये देखिए, ये सर्कल में फ्लावर रेडी है। आप यहाँ, अब यहाँ पे इस दोनों को ज्वाइन करके मैं सिलाई लगा दूंगी यहाँ पे। वो मैं आपको बता देती हूँ किस तरह से करना है। देखिए, इस दोनों को ज्वाइन करके ऐसे बेंड करके यहाँ पे सिलाई लगा देंगी। अब हम सुई को बिल्कुल बीच में से निकालेंगे इस तरह से। और यहाँ पे मैं ये भाभी वाला जो है वो इस तरह से यहाँ पे लगा दूंगी, ऐसे रख के बीचों बीच। और जो ये पीछे वाला पार्ट है वहाँ से अपनी सुई निकाल के फिर से एक साइड से निकाल के यहाँ पे पीछे डाल दूंगी। और इसी तरह दो तीन बार करके मैं इसे यहाँ पे फिट कर दूंगी बीच में। तो ये मैंने एक साइड फिट कर दिया है अच्छे से। अब मैं इसी सुई को पीछे की साइड ले जाऊंगी, ये देखिए बिल्कुल बीच में, और दूसरी साइड ये दूसरा बटन लगा दूंगी।
हम भाई की Rakhi अगर करें तो यहाँ पे एक साइड हमें लगाना है, दूसरी साइड नहीं लगाना है। तो एक साइड लगा के हमें ये छोड़ देना है गांठ बांध के, लेकिन भाभी में हमें दूसरी साइड भी लगाना है, इसलिए मैं आपको भाभी का बना के दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, ये दूसरी साइड मैंने बटन लगाया और ठीक जैसे पहले मैं किया था, आगे किया था सॉरी, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे हमें बीच में से थ्रेड निकाल के बटन को जॉइंट कर देना है। आप देख सकते हैं इस तरह से। तो ये देखिए, ये मैंने दोनों साइड लगा दिया है और जो ये एक्स्ट्रा थ्रेड है यहाँ पे, इसे मैं कट कर दूंगी। ये मेरा रेडी है भाभी का। ठीक इसी तरह भाई का बनाना है, लेकिन एक ही साइड हमें लगाना है बटन, ठीक है। तो ये मैंने दोनों फ्लावर्स बना लिए हैं और ये रेडी है। ये देखिए, भाई में मैंने पीछे नहीं लगाया है कुछ भी, और ये भाभी वाला जहाँ पे दोनों में लगा हुआ है। तो इस दोनों को हम अब साइड में रख देंगे और अब हम डोरी बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे येलो और ब्राउन कलर का ऊन लिया है और दोनों को तीन तीन इसे पार्ट में कट कर लिया है। आप चाहे तो ऐसे दो धागे भी ले सकते हैं और ऐसे बीच में ऐसे ही रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने इस तरह से बनाया है। तो ये कैसे बनाना है वो हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम ये थ्रेड को ऐसे एक साथ रखेंगे और ये हम अपने हिसाब से लेंथ ले सकते हैं इसकी। मैंने इतनी ली है, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। और इसके सेंटर में हमें ये ऐसे लगाना है। तो इसके लिए अब हम कैनवास लेंगे। सबसे पहले इसका सेंटर लेके ये देखिए इस तरह से हम इसका सेंटर लेंगे और इसको यहाँ पे बीचों बीच लगा देंगे फेविग्लू से। तो ये यहाँ पे मैं चिपका दूंगी। तो ये फेविग्लू से मैंने यहाँ पे लगा दिया है और अब मैं कैनवास भी लगा दूंगी।
इसके ऊपर ही। तो ये मैंने कैनवास लिया और इसके ऊपर ऐसे लगा दिया ताकि ये ठीक से इस पे थ्रेड लग जाए। अब जो हम यहाँ पे एक्स्ट्रा कैनवास है उसे कट कर लेंगे। तो ये यहाँ पे देखिए मैंने एक्स्ट्रा कैनवास को कट कर लिया है और अब ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब हमें क्या करना है कि ये दो ब्राउन और दो येलो को एक साइड कर देना है और बीच में मैं यहाँ पे येलो और ब्राउन को रखूँगी और ये दोनों में से मैं तीन मोती बीच में डालू लगाऊंगी, क्योंकि एक साथ ये छः में नहीं जाएगा। ये तीन मोती मैं दो में लगाऊंगी। मैं आपको बताती हूँ किस तरह से। यहाँ पे मैंने मोती लगा दी है, कैसे लगाने हैं ये एक बार देख लीजिए। ये साइड में दोनों में नहीं लगाने हैं, बीच वाले में तीन मोती मैंने लग, लगाए हैं। ये देखिए बीच वाले दोनों में इस साइड भी ऐसे ही कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इसको टर्न करना है और जो साइड के दो दो मैंने थ्रेड को बाकी रखा था उन दोनों के बीच में गांठ बांध देनी है, एक। और अब हमें यहाँ से इस तरह से चोटी जैसी डिज़ाइन बनानी है। ये देखिए मोती के नीचे से चालू करनी है और लास्ट तक ऐसे ही बनानी है। तो ये देखिए ये मैंने लास्ट तक ऐसे ही डिज़ाइन बना दी है और अब मैं यहाँ पे लास्ट में गांठ बांध दूंगी।
तो ये कुछ इस तरह से दिखेगी। अब हम दूसरी साइड भी बिल्कुल ऐसे ही बनाएंगे। तो ये देखिए, ये दूसरी साइड भी मैंने दे, बना दिया है और ये मेरी भाई की Rakhi रेडी है। अब हम भाभी की Rakhi बनाएंगे। उसके लिए भी हम ये दो कलर के थ्रेड लेंगे तीन इक्वल पार्ट में। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने ले ली है और ये भी हम अप्रोक्सीमेट लेंथ लेंथ लेंगे। अब मैं यहाँ पे एक साइड गांठ बांध दूंगी इस तरह से। और अब मैं ये दो येलो, दो ब्राउन और एक में येलो और ब्राउन इस तरह से लेके ऐसे चोटी बनाऊंगी। ये देखिए, पहले ये वाला, फिर ये वाला, लास्ट तक हमें ऐसे ही कंटिन्यू करना है। तो इस तरह की डिज़ाइन बनती जाएगी। लास्ट तक हम ऐसे ही करेंगे। तो ये मैंने पूरे में ऐसे करके लास्ट में गांठ बांध दी है। तो ये थ्रेड तैयार है। अब हम क्या करेंगे, सुई धागा लेंगे और एक साइड गांठ बांध देंगे। और अब हम मोती लेंगे और पम पम लेंगे। सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक मोती ले लिया है और इसको हम अच्छे से थ्रेड में लगा देंगे। इस तरह से गांठ बांध लेंगे ताकि ये निकल ना जाए। दूसरी बार भी ऐसे ही करेंगे, यहाँ से नीचे से निकाल के ऐसे। अब हम इस पे पम पम लगाएंगे।
और दो मोती और लगाएंगे। अब हम ये भाभी वाला फ्लावर लेंगे और इसकी जो बीच में, ये फैब्रिक के जो बीच में है वहाँ से निकालेंगे। हमारा थ्रेड दिखे नहीं, इस तरह से ये सुई को ले जाएंगे और ऐसे ऊपर से निकालेंगे। तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब हम यहाँ पे ऊपर पांच मोती लगाएंगे या चार, चार या पांच, आप अपने हिसाब से जितना लंबा करना हो ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने चार लिए हैं तो इसमें भी मैं चार ही लूँगी। अब हम ये थ्रेड को कट कर लेंगे। अब ठीक इसी तरह नीचे जो मैंने यहाँ पे दो मोती लगाए हैं, ऐसे ही पांच मोती वाला बनाना है। तो मैंने ये ठीक उसी तरह से रेडी कर लिया है। नीचे एक मोती, फिर पॉम पॉम और यहाँ पे पांच मोती लगाए हैं मैंने, यहाँ पे दो लगाए थे। अब मैं इसको यहाँ पे इसके बाजू में, इसके बाजू में लगा दूंगी। ऊपर तक नहीं ले जाना है, यहाँ पे मैं सिर्फ नीचे ही गांठ बांध दूंगी लगा के इस तरह से। अब मैं यहाँ पे दो तीन गांठ बांध दूंगी यहाँ पे। अब मैं इसको थ्रेड को कट कर लूँगी गांठ बांध के, और यहाँ पे जो, जो नीचे एक्स्ट्रा थ्रेड है उसे भी कट कर दूंगी। तो ये मेरी, मेरी भाभी की Rakhi रेडी है पूरी तरह से, आप देख सकते हैं।
तो ये देखिए, ये मेरी भाई और भाभी की Rakhi बन चुकी है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.